दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि YOno sbi में biometric इनेबल कैसे करना है बस एक मिनट में। तो सबसे पहले आपको YOno sbi open कर लेना है। इसके बाद लॉगिन पे क्लिक करके आप अपना एम पिन डाल दें। एम पिन देने के बाद YOno sbi आपका लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन करने के बाद ऊपर आपको मेन्यू यानी थ्री लाइन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सर्विस रिक्वेस्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना है। सर्विस रिक्वेस्ट पे क्लिक करने के बाद सेटिंग्स पे क्लिक करना है। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा enable disable biometric for YONO S S, इस पे आपको क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करते ही देखिए यहाँ पे enable disable touch ID authentication लिखा हुआ है, इसको इनेबल कर देना है। यहाँ पे आपको ओके कर देना है। इसके बाद यहाँ पे टर्म और कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेना है। इसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करते ही यहाँ पे biometric साइन ऑन करना होगा। इसके लिए आपको जो है बैक साइड अपने मोबाइल पे फिंगर रखना होगा। चलिए मैं यहाँ पे टच कर देता हूँ। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे ले लिया गया है। इसके बाद रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाता है, ओटीपी आ गया है। यहाँ पे ओटीपी को इंटर कर देना है और फिर ओटीपी को इंटर करने के बाद सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करते ही देखिए यहाँ पे हमारा touch ID has been enabled हो चुका है, यानी हमारा biometric जो है वो कंप्लीट हो गया है, इनेबल हो गया। अब चलिए मैं आपको जो है biometric के हेल्प से आपको मैं बैलेंस चेक करके दिखाता हूँ। इसके लिए मैं यहाँ पे जो है लॉग आउट कर लेता हूँ। अब चलिए दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कि हमारा biometric इनेबल हुआ या नहीं हुआ। तो यहाँ पे आप व्यू बैलेंस पे चेक करेंगे, देखिए ये हमारा biometric साइन ऑन के लिए कहा जा रहा है, यानी इस पर आप फिंगर रखेंगे, देखिए हमारा इनेबल हो गया है। तो इस तरीके से जो है biometric के हेल्प से आप बैलेंस चेक कर सकते हैं। देखिए हमारा बैलेंस शो कर गया है। इस तरीके से अगर आप क्विक पे किसी को करेंगे तो यहाँ पे देखिए फिर से आपको जो है biometric साइन ऑन करना होगा। तो इसके लिए आप फिर से फिंगर प्रिंट अपना देंगे, अपना फिंगर टच करेंगे तो देखिए यहाँ पे ये भी आपका जो है ओपन हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोगों ने सीखा कि YOno sbi में फिंगर यानी biometric इनेबल कैसे करना है। तो वीडियो को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय, thanks for watching.